अपने बारे में एक शेर पढ़ना चाहूंगा मैं सबसे पहले, एक मतला एक शेर देखिए रू में समा जाए, वो अदा हूँ मैं, आगे तेरे थम जाए, वो फिजा हूँ मैं रू में समा जाए, वो अदा हूँ मैं, आगे तेरे थम जाए, वो फिजा हूँ मैं लबो पे तेरे ठैर जाने को जी चाता है, लबो पे तेरे ठैर जाने को जी चाता है आहिस्ता पी ना उतरने वाला नशा हूँ मैं बहुत नवाजिश आप लगों की और मैं कोशिश करता हूँ कि मैं उर्दू भाषा में लिख सकूँ और बस लिखी पाता हूँ थोड़ा बहुत उर्दू में लिखने का क्या होता है कि लोगों ने उर्दू के बारे में बहुत बाते सुनी हैं कि बहुत मीठी भाषा है, बहुत अच्छी भाषा, और बच्पन से हम लोग उर्दू गाने सुनते आ रहे हैं, शुक्रिया गुलजार भाई का, तो लेकिन आज तक चहरा किसी ने उर्दू का देखा नहीं है, तो उसी के ओपर कुछ है, चहरे में मासूमियत उनकी, होटो पे अत्फाल सी हसी, मगरूर जवानी के सफर में हमसाय तफोलियत मिल गया, देखे आगे-आगे क्या-क्या मिलेगा, हर दूआ कुबूल नहीं होती, सजदा करना भी आता नहीं, हर दूआ कुबूल नहीं होती, सजदा करना भी आता नहीं, उनके रह्मो करम से अलफाजो को शाइरी का एक नाम मिल गया, उनके रह्मो करम से अलफाजो को शाइरी का एक नाम मिल गया, पर दसने के लिए एक उजर मिल गया, और एक शेर है, आखरी शेर है, मक्ता पेश कर रहा हूँ, महबबत मतलब करने वाले कहते हैं कि महबबत हो गई है, लेकिन वो होती नहीं है, कि किसी को देखा, कुछ हो गया, कुछ मिला, कुछ हो गया, लेकिन उसी के उपड़ एक शेर है, महबबत इतनी आसान नहीं है, सब कुछ दुनिया गवाती है, महबबत इतनी आसान नहीं है, सब कुछ दुनिया गवाती है, खुश किसमती वियों देख अपनी, सांसे रहते खुदा मिल गया, शुक्रिया, और कुछ लाईने लिखी हैं, जैसे जब तुमको किसी को भी प्यार हो जाता है न, तुमारे घर वाले बड़े खुश होते हैं, बैटे अब आईये तरह को सुधारने वो, तो उसी के उपर कुछ लाईने हैं, वो मैं पढ़ना चाहूँगा, पहला शेर पढ़ता हूँ, एक मतला एक शेर देखिये, निशाने तो बहुत लगाए, लेकिन कोई घायल तो नहीं किया, उनकी एक अदाने हमें जिन्दा ही मार दिया, ख्वाब हमने भी दिखाए, कोई सताया भी नहीं, फकत उनकी वसल की चाहत ने रातों भर जगा दिया शुक्रिया नाजथा अपनी नजरों पे एक शब्द है खार, खार का मतलब होता है काटे नाजथा अपनी नजरों पे, खार जो ये दुनिया दिखती थी उनकी कुछ सची बातों ने आँखों से खुन तक भा दिया और इसका आखरी शेर है शायद अफसुर्दा थे ख्वाबों से अफसुर्दा कहते हैं डिप्रेस्ट जो होते हैं शायद अफसुर्दा थे ख्वाबों से अफ्ताब भी रोज जलाता था अफ्ताब अलब सूरज शायद अफसुर्दा थे ख्वाबों से अफ्ताब भी रोज जलाता था सजदे में एक व्योम सुनके उनकी बुच्ता हुआ दिया जला दिया बहुत शक्रिया और महबबत की बाते हो गई है सारी बाते हो गई है लेकिन एक बहुत छोटी सी गजला वह पढ़ना चाहूंगा अगर आप लोगों की इजाजत हो तो वो कुछ ऐसे है मतलब आप लोगों के साथ पता नहीं हुआ नहीं हुआ लेकिन अभी थोड़े दिनों पहले मेरे साथ एक इंसिडेंट हो गया कि एक इंसान मेरे दिल के बहुत करीब था मेरे परिवार का हिस्सा था वो चला गया लेकिन जाते जाते उसने एक बात सिखाई वो बात यह थी कि इंसान चाहे तो पूरी दुनिया से लड़ सकता है और जीद भी सकता है लेकिन घर वालों से कभी ने जीद सकता वो च्छाए आपका कोई भी रिष्टा हो चाए बाप क्यो기 gid up अबन जाओ जाओ तो पहला शेर ऐसा है जखमों को मेरे शांत रहने दो जखमों को मेरे शांत रहने दो कुछ नाम बहार आ जाएंगे जखमों को मेरे शांत रहने दो कुछ नाम बहार आ जाएंगे मेरे खून के रिष्टे हैं वो बदनाम हो जाएंगे बहुत बहुत शुक्रिया और अगला शेयर ऐसा है कि मतलब इससे हर राइटर पोईट अपने आपको रिलेट कर सकता है दर्ज हैं अफसाने मेरे आसुओं की सियाई से समय रहते पढ़ लेना दर्ज हैं अफसाने मेरे आसुओं की सियाई से समय रहते पढ़ लेना वरना ये भी तड़पते रह जाएंगे जब इनसान जवानी में बहुत खुबसूरत होता है बुड़ापे में आके सारी असलेट मिलती है पता चलती है ये खुशनुमा चहरा हाले दिल अब ना पूछो सब रोते ही रह जाएंगे मेरी चाहत का गेरों में इदाफा तो हुआ चार कंदे दे नहीं आ जाएंगे छाले दिल के कितने शेर लिखेंगे हमें किसी बात का गम नहीं छाले दिल के कितने शेर लिखेंगे हमें किसी बात का गम नहीं रोएंगे हम हजार बार जब वावा करते रह जाएंगे शुक्रिया अब मेरे जाने का समय है तो एक शेर पढ़ता हूँ चल व्योम समान बांध बहुत दूर जाना है सोते वे को तेरे अपने जलाकर वापस घर लोट जाएंगे